आज हम बात करेंगे श्रेष्ठता की दोस्तों श्रेष्ठता की भावना को समझने के लिए एक कहानी सुनते हैं ठंड के मौसम में कुछ बंदर ठिटुर रहे थे तब ही उन्हें एक जुगनु मिला जुगनु से रोष्णी आ रही थी जैसे वो कोई उड़ता हुआ अंगारा हो बंदरों ने जुगनु को पकड़ कर सूखी लकड़ियों पर रखा और सब मिलकर उसे फूकने लगे शायद किसी गाम में इंसानों को देखा होगा छोटी सी चिंगारी को फूंक कर आग बनाते हुए उन्होंने भी आग लगाने का प्रयास शुरू कर दिया कुछ ही देर में जुगनु मर गया उससे आ रहा प्रकाश बुझ गया बन्दरों ने दूसरे जुगनु को पकड़ लिया और फिर से फूकना शुरू कर दिया पास के पेड़ पर एक सयानी चिडिया बैठी थी बन्दरों की मशक्कत देख कर चिडिया ने बन्दरों से कहा कि आप बेकार मेहनत कर रहे हैं ये जुगनु है चिंगारी नहीं देखा नहीं मुझे जुगनु को खाते हुए अगर ये आग होती तो मैं जल जाती तुम सब बेकार मेहनत कर रहे हो हम विचार करेंगे तो तुरंत जान पाएंगे कि हमारी भी आधी जिंदिगी ऐसे ही कई प्रयासों में बीत जाती है कोई आइने में अपना मुख देखकर अभिनेता बनने निकल पड़ता है जीवन बीत जाता है मगर सफलता नहीं मिलती कोई विवसाय करने का स्वपन लेकर जीता है नौकरी नहीं करता और दरिद्र रह जाता है कोई जुए में लाखों जीतने का स्वपन लेकर चलता रहता है और जीवन नश्ट कर देता है क्या हम सब आग की आशा में किसी ना किसी जुगनू को नहीं फूक रहे उस कहानी की चिडिया ने जब बंदरों से कहा कि तुम सब जुगनों को फूप कर आग नहीं लगा पाओगे तो बंदरों ने गुसा होकर उस चिडिया को मार दिया हमें भी जब कोई कहता है कि हम जिस स्वपन को लेकर चल रहे हैं वो मिथ्या है तो हमारा प्रतिभाव क्या ऐसा ही नहीं होता क्या सला देने वाले पर हम गुसा नहीं हो जाते अब ये भी आश्चर रहे है कि एक और हमें कहा जाता है मनुष्य जब कोई स्वपन लेकर महनत कर तो अवश्य सफल होता है। दूसरी और ये भी कहा जाता है कि सारे स्वप्न सफल नहीं होते। समय आने पर जुगनु और चिंगारी का भेद समझना आवश्चक है। इस दुविधा का उपाय क्या है। जो वेक्ति ये कहता है कि उसे किसी के सुझाव की आविशकता ही नहीं। क्या वास्तव में अपने आपको जान पाता है। क्या उसके भीतर सच्चा आत्म विश्वास जन्म ले सकता है। कहानी के बंदरों ने चिडिया को मारते हुए यही कहा था कि हम इतने बड़े और विशाल हैं, इतने ताकतवर हैं हमें तुम्हारी सला की कोई आविशक्ता ही नहीं इस मिथ्या भावना के कारण वो बंदर आज भी जुगनु को फूक मार कर आग जलाने की कोशिश में ठिटो रहे हैं पर आज हमने बात की श्रेश्चता पर, कल बात करेंगे प्रभाव और असफलता पर तब तक आज कही बातों पर विचार कीजे और कल की प्रतिक्षा कीजे झाल